देश विदेश की सभी खबरों से थोड़े रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब परें और बैल आइकन रबाना ना भूलें हर खबर पर हमारी पहली नजर नमस्कार में प्रिति शर्म और आप देख रहे हैं कॉर्बेट पुलेटन नियूज खबर बरेली से है बरेली के तहसीर बहेड़ी गिराम सिम्रा भोकपुर में गन्ने की खड़ी फसल में लगाई आग ग्राम सिम्रा में प्रित किसान मुहमद हनीफ उर्फ मुन्ने ने मौके पर पहुच कर बताया कि उनकी खड़ी गन्ने की फसल में उनके ठीक बगल वाले खेट जो उनके भाई लाईक एहमद उस्मानी का है पीडित की सार मुहमद अहनीफ उर्ख मुन्ने का कहना है कि हमारे खेट में आग लाईक उस्मानी और उनके बेटे ओवेस और यूसुप ने मिलकर लगाई है पीडित का कहना है कि पहले उन्होंने अपने खेत में पराली जलाया था जिससे सभी को यह लगा कि भे अपने खेत की पराली जरा रहे हैं लेकिन पराली जलाने के बाद जाते समय हमारे खेत में आग लगा कर चले गए जिससे हमारी फसल जलकर नस्ट हो गई फसल लगबग आठ भीगा है जो जलकर नस्ट हो गई है पीरित के अनुसार उनका लगबग डेढ़ लाग सो दो लाग तक का नुकसान हुआ है मौके पर पहुँचे लेकपाल अब्दिश कुमार जो सिम्रा भोकपुर के लेकपाल है मौके पर मौायना किया और बताया कि लाइक एहमत उस्मानी ने अपने खेट में परालिट जलाई है जिसके कारण पीरित किसान मौमद हनीफ और मुन्ये के खेट में आग लगी है जिसके कारण उनका काफी नुकसान हुआ है लेकपाल के द्वारा अनुमानित 50% फसल चल चुकी है जिसके रिपोर्ट तहसील में देंगे उसके अधार पर जो उच्चित कारेवाई होगी किया जाएगा लेकपाल अबनिश कुमार ने पीरित किसान मौमद हनीफ और मुन्ये को अश्वासन दिया पीरित का कहना है कि हमारी फसल पूरी तरह बरबाद हो गई है हमारी मदद की जाए आप देख रहे हैं बरेली से शाइद अनसारी की रिपोर्ट फिलाल खबरों में इतना है बाकी खबरों के लिए देखते रही कॉर्बेट बॉलेटिन नियूस नमस्कार कर देख रहे हैं कि पणुष्मांई हो сбati में अपने खेच में प्लाड में आग लगा कि उनका का प cap श्रूम इसल का अगक्यू जाए है कि लिप सब्सक्राण को क्मारे जाए कि ख़र ओए फसल निकोच्ट हो गई यह मौके पर मवजूद है मौके पर इंक्वारी की जाए देखा जाए यह सच या जूट है लगबग कितना खेज जला है बताएंगे खेज जला है हमारा आट ही गह लगबग डेड़े कर तुम्हाई नजर में कितने का नुक्सान है हमाई नजर में यह लगभग दो लाग का नुक्सान है यह आग लहिक उस्मानी ने लगाई है आपके कहा नुशाद लहिक उस्मानी ने लहिक उस्मानी ने और उनका लड़को